Bhim army के संस्थापक और राष्ट्रीय महासचिव इनका आया बड़ा बयान, कहा Bhim Army करेगी बसपा का समर्थन। साथ ही चंद्रशेखर आजाद का Bhim Army से कोई ताल्लुक नहीं। जी हाँ दोस्तों, मैं हूं इंजीनियर स्नेहा और आप देख रहे हैं द थिंक। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। हमारे वीडियोस को लाइक करें, कमेंट करके अपनी प्रतिक्रिया दें और अपने दोस्तों रिश्तेदारों में शेयर करना ना भूलें। आपको बता दें कि Bhim Army राष्ट्रीय एकता मिशन इसके संस्थापक और राष्ट्रीय महासचिव विजय कुमार आज़ाद, इन्होंने बहुत बड़ा बयान दिया है। हाल ही में विजय कुमार आज़ाद ने एक सहारनपुर में दौरा किया, जिसमें उन्होंने एक विचार संगोष्ठी में संबोधन किया। उस विचार संगोष्ठी में उन्होंने कहा कि Bhim Army राष्ट्रीय एकता मिशन का और चंद्रशेखर आज़ाद इनका कोई संबंध नहीं है। चंद्रशेखर आज़ाद सिर्फ आज़ाद समाज पार्टी से ही जुड़े हुए हैं। उन्होंने अनेक पार्टियों को अपनाया, अनेक पार्टियों से वो जुड़े रहे और उसके बाद उन्होंने अपनी खुद की पार्टी बना ली। अब Bhim Army के साथ उनका कोई ताल्लुक नहीं है। साथ ही उन्होंने यह भी कहा है कि Bhim Army का कोई भी सदस्य चुनाव नहीं लड़ेगा, Bhim Army का कोई भी सदस्य चुनावी मैदान में नहीं उतरेगा और बहुजन समाज पार्टी के खिलाफ काम नहीं करेगा। साथ ही उन्होंने यह भी ऐलान कर दिया कि Bhim Army अब सिर्फ बहुजन समाज पार्टी को ही समर्थन करेगी। संपूर्ण प्रदेश के अंदर वह वह घूमकर विचार संगोष्ठी ले रहे हैं और साथ ही उस विचार संगोष्ठी में तमाम Bhim Army राष्ट्रीय एकता मिशन के कार्यकर्ता एवं पदाधिकारी और समर्थकों से यह बात कह रहे हैं कि तमाम लोगों ने बहुजन समाज पार्टी का साथ सहयोग करना है। साथ ही उन्होंने पत्रकारों से बात करते हुए यह भी कहा कि चंद्रशेखर आज़ाद यह कई राजनीतिक दलों से संबंध रखते हैं और कई राजनीतिक पार्टियों से वह गच्चे भी खा चुके हैं। जब उन्हें कुछ हासिल नहीं हुआ तो उन्होंने खुद की ही पार्टी बनाकर अब बसपा के खिलाफ मैदान में उतरे हुए हैं। उनका यह कहना है कि चंद्रशेखर आज़ाद यह कांग्रेस, समाजवादी पार्टी हो या भारतीय जनता पार्टी, इसके खिलाफ काम नहीं कर रहे हैं, बल्कि अपने ही आंदोलन को रोकने का काम कर रहे हैं। उन्होंने कहा है कि इसके लिए Bhim Army और Bhim Army के तमाम कार्यकर्ता और पदाधिकारी बहुजन समाज पार्टी को बढ़ाने के लिए बसपा का समर्थन कर रहे हैं। इस संदर्भ में आप क्या सोचते हैं, कमेंट करके ज़रूर बताएं। बने रहे द थिंक पर। जय भीम, जय भारत।
बहुजन विचारधारा को घर घर तक पहुंचाने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और बेल आइकन की घंटी दबाना ना भूलें।